Hi friends, देखिए इसे बनाने के लिए मैंने वर्धमान का ऊन लिया है। मैं इसे देखिए डबल ऊन से बनाऊंगी, तो इसके लिए देखिए मैंने छः नंबर की सिलाई ली है। देखिए छः नंबर। अगर आप इसे सिंगल ऊन से बनाना चाहते हैं तो आप दस नंबर से इसे बना सकते हैं। देखिए हमें इस तरह से इसमें फंदे डालने हैं ऐसे। देखिए पहला फंदा ऐसे ढीला सा रहता है तो इसे ऐसे पकड़े रहिए। देखिए इस तरह से हम इसमें फंदे बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमें टोटल पैंतीस फंदे चाहिए। देखिए हमने यहाँ पे पैंतीस फंदा बना लिया है। अब इसे हम सीधा सीधा बुनेंगे। देखिए ऐसे हमें सीधा बनाना है। देखिए इस तरह से हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करना है। देखिए मेरी ये लाइन कंप्लीट हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे। अब देखिए इस साइड से भी हम पूरी लाइन सीधी बनाएंगे। देखिए सिर्फ हमें पहला फंदा ऐसे बगैर बुने हुए उतारना है, धागा पीछे करके ऐसे हमें सीधा बनाना है। देखिए ऐसे सीधा फंदा बुनेंगे। देखिए इस तरह से हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करना है। देखिए मेरी ये लाइन पूरी हो गई है। अब इसे हम पलट लेंगे। अब देखिए इस साइड से भी हम पूरी लाइन सीधी बनाएंगे। इसी एक लाइन को हमें रिपीट करना है। देखिए इस साइड से जब हम बनाएंगे तो पूरी लाइन सीधी बनाएंगे, जब इस साइड से बनाएंगे तो पूरी लाइन सीधी बनाएंगे। सिर्फ हमें सीधा सीधा बुनते हुए इसकी लंबाई कंप्लीट करना है। सिर्फ हमें देखिए पहला फंदा बगैर बुने हुए उतारना है, बाकी पूरी लाइन हमें सीधी बनानी है। पहला फंदा ऐसे उतार के धागा पीछे करके ऐसे हमें सीधा बुनना है ऐसे। तो फ्रेंड्स मुझे जितना बड़ा इसे बनाना है मैं सीधा सीधा बुन के इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स इसकी लंबाई हमने कंप्लीट कर लिया है। देखिए अठारह इंच हमने इसकी लंबाई रखी है। वैसे ये स्ट्रेचेबल होता है, देखिए इस तरह से ये बढ़ता है। अब देखिए ये राइट साइड है सीधी तरफ। अब राइट साइड से हम इसके फंदे बंद करेंगे। देखिए इसकी लंबाई कंप्लीट करने के बाद हम फंदों को बंद करेंगे। देखिए अब हम यहाँ पे किस तरह से फंदों को बंद करेंगे। देखिए ऐसे हम सीधा बुनेंगे।
एक, दो, दो फंदा हमें सीधा बनाना है। अब देखिए ये वाला फंदा हम इसके ऊपर से ऐसे उतार देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक फंदा बंद हो गया है। अब देखिए ये वाला फंदा हम ऐसे सीधा बुनेंगे। अब इस फंदे को हम इसके ऊपर से ऐसे उतार देंगे। तो यहाँ पे फंदा बंद हो गया। फ्रेंड्स ये फंदे हमें थोड़े से ढीले ढीले रखने हैं, हम एकदम टाइट नहीं उतारेंगे फंदों को। देखिए ऐसे थोड़ा सा हम लूज़ रखेंगे, ऐसे करेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरह से फंदे बंद होते हुए जा रहे हैं। देखिए सारे फंदे हमने बंद कर लिए हैं। अब यहाँ पे हम धागा कट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें सिलाई करना है। देखिए ये राइट साइड है और ये रॉन्ग साइड है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। यहाँ पे देखिए सिर्फ किनारे पे ऐसे थोड़ा सा फ़र्क आता है। यहाँ पे देखिए ऐसे थोड़ा सा यहाँ पे फ़र्क मालूम पड़ता है। देखिए इस साइड में ये रॉन्ग साइड की तरह दिख रहा है थोड़ा सा, और यहाँ पे ये राइट साइड है तो राइट साइड की तरह दिख रहा है। तो हमें देखिए ये रॉन्ग साइड ऐसे ऊपर कर लेना है। अब यहाँ पे हमें देखिए किस तरह से सिलाई करनी है। देखिए हमें ऐसे इसे मोड़ना है, ऐसे हम फोल्ड करेंगे। अब देखिए ये वाला जो कोना है इसे हमें ऐसे नीचे करना है। अब इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे। देखिए ये वाला कोना और ये वाला, ये दोनों कॉर्नर हम आपस में ऐसे टच करेंगे। देखिए ऐसे इस तरह से हमें सिलाई करना है। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमें ऐसे सिलाई करना है। तो अगर आपके पास ऐसे धागा है इसमें तो आप इसी धागे से इसकी सिलाई कर दीजिए, अदरवाइज़ आप अलग से धागा लेकर के इसकी सिलाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम ऐसे इसकी सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमने सिलाई कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे ऐसे हम नॉट लगाएंगे। अब देखिए धागे को हमें ऐसे अंदर कर देना है। अब देखिए इसी तरह से हमें ये वाला जो धागा है इसे भी अंदर कर देना है। देखिए इस तरह से ये बन गया है। अब देखिए यहाँ पे इसे हमें फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से करेंगे। देखिए इस तरह से ये है, हमने यहाँ पे सिलाई किया है। अब इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे।
अब देखिए यहाँ पे आप अपने पसंद का कोई भी फ्लावर लगा सकती हैं या फिर कोई भी बटन, इसे आप अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकती हैं। देखिए यहाँ पे चाहे आप यहाँ पे फ्लावर लगा दीजिए, देखिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे ऐसे एक बटन लगा दीजिए या फिर ऐसे कोई स्टोन लगा दीजिए, या आपकी अपनी चॉइस है, आप किसी भी चीज़ से इसे डेकोरेट कर सकती हैं। चाहे ये फ्लावर आप यहाँ पे ऐसे लगा दीजिए। अब देखिए इसे हमें सुई धागे से लगाना है। देखिए इस तरह से हम यहाँ पे ऐसे बटन लगा देंगे। अब देखिए यहाँ पे भी हम ऐसे बटन लगा देंगे, तो इसे भी हम सुई धागे से लगाएंगे। देखिए इसे हम इस साइड से ऐसे टाका लगाएंगे। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हो जाएगा neck warmer. तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.